बिसमिल्म्αिर्रह्मान र選ॉर्य। अनसीं रूट्य। कियात आनसलं रू भाभा अम्मी अनसी अनसी बिननर। बदर के जंक से लड़ाई से गायब रहे पीछे रहे याद रखें बदर की लड़ाई अच्छानक पेशाई थी कि हुजूर स्वाबा को लेकर एक खाफले को लेने के लिए गये थे लेकिन पिर वो उन्होंने मक्का के मुश्रिकीन को वहां से बुलाया और पूरा एक लशकर तयार हो गया तो उस वक्त हुजूर स्वाबा के लड़ाई के लिए तयार हो गए और जंग लड़ी इस वज़ासे जो सहाबाई कराम रदियालाह थालानों बदर से पीछे रहे गए उन पर कोई इताब नहीं हुआ हलांके बाद मैं तबुक से जो पीछे तीन सहाबा रहे गए उन पर रहताब हुआ लेकिन जो बदर से पीछे रहे गए उन पर रहताब नहीं हुआ इसलिए कि कोई बाकाइदा जंग नहीं थी और जंग के इरादे से सहाबा निकले भी नहीं थे बस अचानक पेश आगई ह हला ते ऐसे बन गए कि बड़ा जंग हो गया और एक मशहूर जंग हुई शुरू वाली जंग इसलाम की कि इसकी वज़ा से ल्ला के हाँ बड़ी यानि इसकी खिमत भी थी ती और सहाबा किराम रदिया ल्लाह उतलना जो उसमें शरीक हुए उनको उनकी सब कि अल्ला ने तलतल मुश्रिकीन अवल जंग जो आपने मुश्रिकीन से की है उसे में गायब रहा लएनि ल्लाह एशहदनी किताल मुश्रिकीना अगर ल्ला ने मुझे किसी और जंग में शिर्कत की तोफीख दे दी मुश्रिकीन की लड़ाई में लयुरियननलाहुमा असना तो जरूर जलने जलनी जलालो देखेंगे जो में करता हूँ मैं क्या करूंगा वो पल्लाह प्र देख लेंगे, क्या करना मैं मैं सरञाम दे ले जता हूँ फलम्मा कान योम उहदिन जब उहद का दिन था इनकशफ अलमस्लिमों मुसल्मान तोड़ा आगे पीछे हो गए फेल गए फकाला अल्हुमा आहतजिर एलाईका मिम्मा सनाहा उलाई यानि अस्हाबहू ये कहने लगे एल्ला मैं आपकी तरफ आपसे माजरत करता हूँ उससे जो ये मेरे साथियों ने किया ये मेरे साहबह ने और मैं बराद पेश करता हूँ आपके सामने उससे कि जो ये करते हैं ये मुश्रिक लोग फिर आगे बड़े उन से साथ बिन मौाद मिले फकाल ये निसामने आए फकाल या साथ बिन मौाद केहने लगे ए साथ बिन मौाद जन्नत रब काबा की किसम मुझे उसकी खुश्बू आती है उहत पहाड की तरफ से काल साथ फमस्ततातु या रसूल अल्ला मासना साथ रदिया ल्लाहुट नो कहते हैं कि एल्ला की रसूल पर मैं कुछ भी नहीं कर सका की जो वो खरते थे काल अनस यानि वो लड़ने शुरू हो गए लड़ाई जंग में गुज गए अनस रदिया ल्लाहुट नो फर्माते हैं वो वजदना भी बिज़ण वसमानी न जर्बतन बिस्ध असी से कुछ ज़्यादा निशान हमने उसके बदन पर तलवार की मार के देखें और तानतन बिरम्हिन गरुम्हिन या उसको नेजे से मारा हो और रम्यतन बिसहमिन या किसी तीर से उसको तीर उसको पेंका हो और उसको जखमी किया हो وَوَجَدْنَاهُ قَدْ قُتِلَ وَمَثَّلَ بِهِ الْمُشْرِكُونَ और हमने उसको पाया कि वो गतल हुए है और मुष्रिकीन ने उसको मुथला बनाया है यहनि उसके नाक कान सब चीजों को आजा काटा था فَمَا عَरَفَهُ أَحَدٌ उसको किसीने नहीं पहचाना मगर उसकी बहन ने उसकी अंगोटे से काल अनस कुना नरा हम यह ख्याल करते थे और न दुनन यह ख्याल होता हमरा अन्ना हादीह आया नजलत फीह वपी अश्बाही कि यह आयत इनके बारे में और इन जैसे दुसरे लोगों के बारे में नाजल हुई है मिनल मुमिनीन रिजालुं सदकु मा आहदु लाह आले मुत्तफ़ुन आली रिवायत गालुहु लयुरियन ल्लाहु रूविया बदम लिया वकसर र्रा इला युदहिरन ल्लाहु धालिक लिननास यानि अल्ला जल्लाहु यह लोगों को दिकाएंगे ल्युरियन ल्लाहु अगर पढ़ेंगे तो फिर इसका माना यह होगा जो मैंने पहले किया था कि अल्ला जल्लाहु देखेंगे लेकिन अगर इसको ल्युरियन ल्लाहु पढ़ेंगे तो इसका माना यह होगा कि अल्लाह पाक लोगों को दिकाएंगे लोगों को जाहिर कर देंगे कि मैं क्या करता हूँ उसके बाद रिवायत है नभी मसूद इन उखबत अपने अमरी अलासारी बद्री रदियाल्लाहु अनु काल लम्हा नजलत आयत सदका फर्माते हैं कि जब सदके की आयत नाजल हुई कुना नुहामिलो अला जुहूरिना फर्माते हैं कि हम मजदूरी करते थे अपने बोज उटाते थे अपने कमर पर अपने पुष्टों पर फजा अरजलन पिर एक आदमी आया फटसद्दक अबिशे इन कतीरें बहुत कुछ लेकर आया और सदका कर दिया फगालो मुरा इन मुनाफिक लोगों ने कहा कि ये रियाकार है रियाकारी करता है वजा रजलन आखर एकोर शखस आये फटसद्दक अबिशाइन उसने सदका किया एक साग कजूर का कजूर ता या कुछ बिच्छ इस ता लेकिन एक सा मामूल इसा फगालो किहने लगे मुनाफिक लोग इनल्लाह लगनी और अन्साव हादा कि इस आदमी के इस सा से अल्ला जल्ला जल्ला लगनी है कोई जरूरत नहीं इसकी सागी कि वो लोग मुनाफिक कि जो तान करते हैं उन मुतविवईईन पर कि जो नफली काम करते हैं मिनलमुमिनें इमान वालों मैंसे पर सदकाते सदकात में खर्च करते हैं सदके खर्च करते हैं वो लगने और वो लोग बिद्धात ला यजदोना इल्ला जोहदहुम कि अपनी मजदूरी मुशक्कत के इलावा उनके पास कुछ नहीं होता मजदूरी आ करते दे ताकि कुछ कजूरें उनको मिल जाएं और वो लगने खर्च कर दे ऐसी मिथाल कियामत तक किसी को नहीं मिलेगी कि कोई आदमी जैसे सहाबा ने काम कर दी कि कोई आदमी मजदूरी कर ले अपने कमर पर बोज उटाये किसी का सारा दिन ये काम कर ले और इसलिए कर ले ताकि उसको कुछ मामूली सा कुछ रखाम या कुछ कोई चीज उसको उसके बदले में मिल जाए और उसको अल्ला के रास्ते में खर्च कर दे, सद्का कर दे इसलिए कि हुदूर स्व अलला ओसलम अलान करते की चंदा जमा करलो सद्का के लिए जिसके पास जो कुछ है वो लाओ तो जिन के पास कुछ नव होता है उनके पास मस्दूरी मेहनत मुश्गक्त होती वो उसको मस्दूरी करके पिर कुछ ले आते पिर कभी दोड़ा कुछ ले आते तो फिर मुनाफिक भलों कहते कि अल्ला पुछ इसकी क्या जरूरती इतने दोड़ा माते तो अल्ला ने उनकी बुराई बयान थे कि हमें से एक अपने पुछ पर बोज उटाता अजरत के तोर पर मजदूरी के तोर पर और पिर उसको मजदूरी को सद्का करता उसकी बाद रिवायत है साइद बन अब्दुलाजीज और रबिया बन यजीद नबी इद्र जुन्दुबी बन जुनादा रदिया ल्लाह उन्हान नबी आसलों पिमा यर्वी इसे रिवायत करते आनि लाह तबारक वताला अल्ह तबारक वताला से अन्हु काल कि अल्लह पाक न फर्माया या अबादी इन्हारम तु जुल्मा अला नवसी ए मेरे बन्दु मैने हराम किया है जुल्म को अपने उपर वजालतु हु बेनकु मुहर्रमन और मैंने उसको तुम्हारे दर्मियान भी मुहर्रम हराम करार दिया है फला तजालमो तुम जुल्म न करो या आइबादिये मेरे बंदो कुल कुम दालिन। कसवतो हो तुम सब के सब नंगे हो बगिर लिबास के हो एला मन कसवतो हो मगर जिसको मैं पहनाओ फस तकसोनी अखसोकं तुम मुझसे तलब कर लो कपड़ों का लिबास को मैं तुमें लिबास दूँगा या आइबादी मेरे बंदो इनकुम तुखतोना बिलल्ले वन नहार मराद दीन गलतिया करते हो और मैं सारे गुना माफ करता हूँ मुझ से गुना बख्षिश मांगो मैं तुम्हारी बख्षिश कर दूँगा या अबाद ये मेरे बंदो इनकुम लन तबलू गुतुरी फटजुरूनी तुम मुझे तकलिफ पहुंचाना चाहो नहीं कर सकते ये सब के सब एक मुझे शख्षिश के दिल पर जमा हो जाए तुम से कोई एक मुझे शख्षिश मेरे बादशाहत में ये कुछ ज़्यता कुछ इजाफा नहीं होगा इसे ये अबाद ये मेरे बंदो मेरे बंदो अगर तुम्हारे अवल और आखिर और तुम्हारे इंसान और जिनात कानू अला अफजर कल्ब रजुलिन वाहिद मिनकुम ये सब के सब एक अफजर कल्ब रजुल वाहिद मिनकुम हो यानि तुम में से एक शाहस उसका जो सबसे बुरा शाहस है उसके दिल पर सबके दिल जमा हो जाए सबके दिल इतने बुरे हो जाए जितने अबुजहिल के दिल का दिल बुरा था माना कसदालिक में मुलकी शेया अल्ला पाक फरमाते हैं कि मेरी बादशाहत में ये कोई कमी नहीं लाती या अबाद ये मेरे बंदोलो अगर तुम्हारे अविल और तुम्हारे आखिर, वएंसकूंव जिन्त scratching तुम्हारे इन्सान और तुम्हारे जिन्नाथ, कामूफिसाहे nossos उिर्धाने एक मैदान में कड़े हो जाए, फसालुनी उन्णी, फिर मुझसे मांगे फाते तु कुलाे इनसान, मसालतों, मै दिन वाहे दिन ये सब एक मैदान में कड़े हो जाए फसालोनी पिर मुझसे मांगे फाताई तक लाइ इनसान इन मसाला तो मैं हाद इनसान को जो उसने मांगए उसको दे दू माना कसदाले कमें माइन दी ये सब मेरे पास जो कुछ है उसमें से कम नहीं करेगा मगर जतना कि सोई को समंदर में डालने से वो कमी करता है इतनी कमी भी मेरे खजाने में नहीं आईगा ये आइबादिये मेरे बंदो इननमाही आमालकूम ये तुमारे आमाल है अखसीहालकूम मैं तुमारे लिए उनको महफूस करके रखता हूं फिर पूरा पूरा तुम्हें वापस कर दूंगा फमन वजदा खेरां पस जिसने भी इसको खेर पाया फल्याहमदिल्ला वो अल्ला का शुकर अदा करें वमन वजदा गईर दालिक और जो इसके इलावा कोई और पाये यनि बुराइयां पाये उसमें किसी को भी मलामत ना करें मगर अपने आपको मलामत करें खाल साहिद साहिद फरमाते हैं काना अबु इद्रेश अबु इद्रेश खौलाने रदिय ल्लाह उत्रानों जब इस खदेश को बयान करते हैं झासा जलारु कबते है अपने गुटनों को ब्ल वो कड़े हो जातें गुटनों पर पढ़ जातें हमने रवायत की हैं आमाम आखमाल रहमो से काला कि वो फरमाते थे शाम वालों के पस इस खदित से ज्यादा बढ़कर को शर्प वाली खदित नहीं यह वो आदिश है कि जिसके सारे रावी जितने भी हैं यह सब शाम के हैं अहल शाम हैं और अजीब बात बताओं हमारे मदर से बनापास के कुछ असातिद हैं और वो भी मदर यहां शाम शाम गए और वहां से इस अदिश को लेकर आ गए इस तरह की मुख्तलिफ अहादित हैं कुछ है कि जिनके रावी जितने भी हैं सब के सब एराकी होते हैं और किसी के रावी जो हैं वो शाम के होते हैं किसी के कहां के किसी के कहां के जिनकों मसलसलात शुमार किया जाता है